Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, अगर आपके पास भी एक जियो का सिम कार्ड है और आपका इंटरनेट काफ़ी ज़्यादा स्लो चल रहा है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी पिन की सेटिंग बताने वाला हूं जिसका यूज करके आप अपने इंटरनेट की स्पीड को काफ़ी ज़्यादा फास्ट कर सकते हो। एंड अगर आप कोई भी ऑनलाइन गेम खेलोगे तो वहाँ पर आपको पिंग प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको चले जाना होगा आपके फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद वहाँ पर आपको एक SIM card and mobile network का ऑप्शन दिखेगा, तो वहाँ पर क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका सिम कार्ड जो भी स्लॉट में होगा उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से दोस्तों नीचे आएंगे तो वहाँ पर आपको एक एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पर क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे जो भी आपका एपीएन सेट होगा आपका दिखाई देगा। तो दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे प्लस वाले बटन पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर एक न्यू एपीएन को क्रिएट करना है। दोस्तों यहाँ से आपको वीडियो को एकदम ध्यान से देखना है क्योंकि मैं जो भी डिटेल्स बताऊंगा आपको same to same fill up करना है। अगर यहाँ पर आप कोई भी गलती करते हैं तो आपका ये जो एपीएन वर्क नहीं करेगा। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको नेम में टाइप कर देना है जियो एंड यहाँ पर आपको लिख लेना है वन टू एट, यहाँ पे आपको डैश लगा के यहाँ पे आपको बीट लिख लेना है जियो वन ट्वेंटी एट बीट। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे एपीएन टाइप में आपको लिखना है जियो, यहाँ पे आपको जियो लिखना है। उसके बाद से आपको यहाँ पे लिखना है टीसीपी। दोस्तों यहाँ पे कैपिटल में होना चाहिए, यहाँ पे आपको स्लैश लगा के आईपी लिखना है एंड यहाँ पे वी फोर आपको लिख देना है। उसके बाद से दोस्तों नीचे आना है, प्रॉक्सी को नोट सेट, पोर्ट को भी नोट सेट एंड यहाँ पे यूजर नेम आपको टाइप कर देना है speed, speed bot dot seven six, आपको सेम टू सेम टाइप करना है। दोस्तों पासवर्ड को आपको नोट सेट छोड़ देना है। सर्वर में आपको टाइप कर देना है W W W dot Wikipedia dot com. दोस्तों आपको सेम टू सेम जो है टाइप करना है। यहाँ से आप नीचे आएंगे, विकीपीडिया डॉट कॉम लिखने के बाद आपको नीचे आना है, एम एम एस सी को not set, M M S proxy को भी not set, M M S port को भी not set, M C C and M N C आपके में ऑलरेडी सेट होगा तो वही रहने दे। ऑथेंटिकेशन टाइप में आपको सिलेक्ट कर लेना है पी ए पी और सी एच ए पी एंड यहाँ पे ए पी एन टाइप में आपको लिखना है डिफ़ॉल्ट। दोस्तों यहाँ पे डिफ़ॉल्ट लिखने के बाद आपको लिखना है एक्स सी ए पी एंड यहाँ पे आपको लिखना है एस यू पी एल एंड आपको नेट, यहाँ पे जो चार ए पी एन टाइप को आपको लिख लेना है। ए पी एन प्रोटोकॉल में I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। ए पी एन रोमिंग प्रोटोकॉल में भी आपको I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। उसके बाद से आ जाते हैं बीरर में, तो अगर यहाँ पे आपका अनस्पेसिफाइड है तो इसे अनटिक करके यहाँ से एल टी ई को सिलेक्ट करना है। H S P A P, H S P A, H S U P A, फिर नीचे आना है, यहाँ से आपको E D G E, G P R S और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको one R x T T का जो ऑप्शन दिखेगा इसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद से बैक आना है, बैक आने के बाद यहाँ पे एम बी एन ओ टाइप दिखेगा तो इसको आपको नन पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद से दोस्तों इस पिन को यहाँ से सेव कर लेना है। ये पिन सेव करने के बाद कुछ इस तरीके का दिखाई देगा, तो सिंपल इस पर एक बार क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों आप देखेंगे आपके फ़ोन में ये वाला ए पी एन एक्टिवेट हो जाएगा। तो चलिए इसका हम लोग एक बार स्पीड टेस्ट करके देख लेते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पे स्पीड टेस्ट का एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ।
एंड गाइस अभी हम लोग स्पीड टेस्ट करके देख लेते हैं कि हमारे जियो के सिम कार्ड में जो है कितनी स्पीड आ रही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो है नाइन्टी हंड्रेड एमबीपीएस तक की स्पीड आ चुकी है दोस्तों। आप यहाँ पे देख सकते हैं जियो का ही सिम कार्ड आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छी डाउनलोड स्पीड आ चुकी है। तो उम्मीद करता हूँ आपको भी ये सेटिंग करते टाइम काफ़ी अच्छी डाउनलोड स्पीड आ जाएगी। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो।